दोस्तों इस वीडियो के बाद आप Microsoft Edge ब्राउजर यूज करना शुरू करेंगे जी हां Microsoft Edge ब्राउजर के 11 टिप्स और ट्रिक्स मैं आपके साथ आज शेयर करने हो लाओ तो चलिए टिप्स नंबर वन से शुरू करते हैं सबसे पहले टिप्स में मैं आपको बताने हो लग कलेक्शन फीचर के बारे में जी हां Microsoft Edge में कलेक्शन फीचर कापी इंटरेश्टिंग है उसे एक्सेस करने के लिए आपको राइट कॉर्णर में जो एलिप्सिस मेनू दिखाए दे रहा है या तीन डॉट दिखाए दे रहे उसके उपको क्लिक करने हैं जैसे आप क्लिक करोगे यहां पर आपको नीचे कलेक्शन ओप्शन दिखाए देगा इसे आप कंट्रोल शिप्ट वाई यह कीबोर्ड शॉटकट की से भी एक्सेस कर सकते हैं तो इसके उपर जैसे मैं क्लिक करूँगा यहां पर एक टास्क पेन यानि कलेक्शन का टास्क पेन उपन होगा जिसमें आपको Start New Collection बटन पे सबसे पहले क्लिक करना होगा तो मैं यहां पर क्लिक कर देता हूँ क्लिक करती है यहां पर कलेक्शन का नाम देने के लिए आए तो आप कोई भी कलेक्शन का नाम दे सकते हैं तो फिलाल हम Learn More इसे नाम दे देते हैं यहां पर आपको इसके अंदर क्या अड़ करना है आपको Current Page अड़ करना है मतलब आभी जो Current Page यहां पर चालू है यह तो आपसे आपको यहां से आड़ कर सकते हैं इसे इंध्रमिशन फो यहां पर और कर निया है तो यहां पर यहां पर इस तरह से आप सारी चीज़े यहांपर एड़ कर सकते हैं और हम अपर आड्गिन के रिज़ाया है यहां पर देख सकते है अधर नोट बटन है इसके उपर आप क्लिक कीजिए जैसे आप क्लिक करोगे और यहां पर आपको कुछ important note वगेरा लिख करना है जैसे यह जीस्टी information मैं collect करके रखना चाहता था तो मैंने अगı यहां पर चीजए चाहिए एक साथ मैने यहां पर collection मैं एड कर दी है लेकिन मैं चाहता हूं और एक collection मैं एक collection बना Wagening इस तरह से आप content add कर सकते हैं और यह collections यहाँ पर create होते जाएगा साथी में यहाँ पर भी ellipses menu आपको दिखाई दे रहा है इसमें आप click करोगे तो इन सारे content को एक साथ अगर आप copy करना चाहते हैं तो आप copy कर सकते हैं सपोज मैं चाहता हूँ पुरा ना जो मेरा collection ने learn more वाला तो मैं इसे back कर लेता हूँ इसका नाम मैंने नहीं दिया उसे new collection नाम apply हो जाएगा यह वाला collection मैं ने open किया यहां पर मैंने click किया और यह सारी information copy करके मैं word में लेना चाहता हूँ तो मैं यहां से copy all करूँगा और word में जाके पेश करूँगा यहां पर directly जो हमारा online Microsoft word वगरा है उसमें भी आप यहां से send कर सकते हैं इने sort कर सकते हैं बहुत सारी चीज़े आप चलिए बढ़ते कंप्टर स्कीन पर Microsoft Edge में हम वेबस तायर कर सकते हैं जो ready to launch के लिए हो जाएंगे मतलब आपको बार बर कुई website विजिट करने रहते है रीगुलर कुई website access करने रहती है तो आप वेबस उसके तायर कर लो कैसे करना है यहां पर आपको यह अलिपस दिखाय आपको यह learn more website का app है तो इसे मैं learn more लिख देता हूं यहां पर और इसे मैं install बटन पर क्लिक करूंगा वैसे भी learn more app है अगर आपने चेक किया रहेगा प्ले स्टोर तो वे learn good फिलाल यहां पर इस website का एक web app ओपन हो चुका है यह जो web app है यहां पर आप taskbar पर notice करोगे तो यह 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 जो शुकी है और इसकी उपर मैं right click करके इसे मैं taskbar के उपर पिन भी कर सकता हूं यहां से पिन तो टर्हपार कर दिया तो भी चलेगा यहां पिर मैंने इसे close भी कर दिया और Microsoft Edge भी मैंने close कर दिया तो भी मैं यह से start कर सकता हूं मैं search करूंगा learn more और वो web app यहां पर दिखाई देगा, तो कोई भी वेबसेट क्वीक लिए अक्सेस करनी है, उसका वेबस पायर कीजिए, आप टास्बार से भी उसे एक्सेस कर सकते हैं, और अगर आपको यह वेबस नहीं चाहिए, तो सिंपले इस वेबस पे क्लिक करके यहाँ पे आपको तीन डॉट जो दिखा करना चाहते है, उस आप को तो यहाँ पे क्लिक करो, और यहाँ पे एपs में आपको manage apps option दिखाय दे रहा है, जितने भी आप अपने इइश्टॉल के एक साथ, आप close करना चाहते है, उसे uninstall करना चाहते है, तो यहाँ से यह दिखाय दे रहा है, close button पे क्लिक कीजिए और यह कीजिए इस तरह से वह एप रिमू हो जाएगा तो चलिए जिस वेब साइट को आप रेगुलर यूज करते हैं उनका एप्स बना लीजिए अब बढ़ते तीसरे टीप्स की ओर जो कि है वेब कैप्चू अब यह जो माइको सापेज का फीचर है वह भी इलिपस में चुपा और आपको यहाँ पर दिखा दे रहा है वेब कैप्चूर जी हाँ कंट्रोल शिप्ट एस पटन आप इसके लिए प्रेस कर सकते हैं मैं इस पर क्लिक कर आओ यह कापी इंट्रेस्टिंग है आप कैप्चर एरिया सेलेक कर सकते हैं अगर आपको पर्टिकुलर कोई एरिया य इस पूरा पूरा कियापिर हो चुका है और इसके उपर आप यहाँ पर हैइल्ड़ कर सकते हैं जैसे मुह यह अमनुजाल पर है करना कि यह कॉर्स की बहुत काम है इस कॉसमैं आप इन रॉल कॉर लग तो मैं ऐसे प्रोफर ईसाहाइलन कर सकता हु इस स्क्रिंशॉट को मैं सेव भी कर सकता हूँ, सेव बटन पर क्लिक करो, यहां पर आप इसे सेव कर सकते हैं, या कलेक्शन में अड़ करना है, तो आप इसे कलेक्शन में भी एड़ कर सकते हैं, तो यह काफी इंट्रेस्टिंग है, Microsoft Edge ने आपको screenshot लेने के लिए बहुत ही best option दिया है, और अब चोथी tips की तरह बढ़ते हैं, कि हम अपने website का QR code कैसे generate कर सकते हैं, मतलब कोई भी link का QR code अगर आपको generate करना है, तो Microsoft Edge ब्राउजर में बहुत ही आसानी से create कर सकते हैं, चलिए देखते स्क्रीन पे, यह tips बहुत ही simple ह अगर QR code generate करना है, तो आप easily कर सकते हैं, Microsoft Edge में, जियां, आपको बस यहां पे address बार जो दिखाए दे रहा है, इसकी उपर कर सरलाना है, और यहां पे click कर देना है, जैसे आप click करोगे, right side में आपको दिखाए दे रहा है, एक option add हो चुका है, create QR code, यहां पे आपको click करना है, जैसे में click करूँगा, यहां पे दिखा दे रहा है, scan QR और link भी आ रही है, यह QR अगर कोई scan करता है, तो ड्रेक ली हमारे इस वाले website पर यानि Google के प्ले स्टोर हमारे app पे पहुच जाएगा, अगर हमें app की link QR code के थ्रू किसी को देनी है, तो मैं यहां पे download बटन पे click अब बारी है पाचवे टीप्स की जो की है sleeping जिया sleeping taps, sleeping taps यानि की जो tap activate नहीं है, वो automatic sleep हो जाते है, कैसे देखते है, screen पे, दोस्तों आप यह वाला Microsoft Edge का feature है, जो की Microsoft का कहना है, कि यह feature 30% CPU का processing reduce करता है, मतलब 30% use reduce करेगा, अगर आप इसे on करते हो, तो यह क्या है, मैं बतान जाओंगा, basically, जब आप Microsoft Edge में बहुत सारे टाप open करके रख देते, यहाँ पर बहुत सारे टाप आपको दिखाए दे रहे है, लेकिन इसमें से कुछ टाप in active दिखाए देंगे, यानि कि थोड़े से light color में आपको दिखाए देंगे, अगर धयान से देखेंगे तो, तो यह आपको थोड़ा सा light दिख रहा है, यह light दिख रहा है, जो टाप पिछले पाच मिनिट से active नहीं है, वो टाप यहाँ पर light आ रहे है, यानि यह sleeping mode पे चले गए है, अब यह sleeping tabs option आपको अगर enable करना है, तो उसके लिए करना क्या में आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर आपको the specified amount of time, यहाँ पर मैंने रखा है, पाच मिनिट of inactive time, आप जो चाहिए वो यहाँ से set कर सकते हैं, और इससे क्या होगा, यह features अगर आप आप करके रखते हैं, तो अगर आप पाच मिनिट से जो टाप यूज नहीं कर रहे है, आप सारे टाप उपन करके रखे, लेकिन पाच मिनिट से उपन नहीं कर रहे है, तो वो tap sleep mode बेजाएंगे, जिससे आपका resources बचेगा, यानि की CPU processing आप कम लेगा, Microsoft Edge आप 30% CPU uses रिडूस कर लेगा, Microsoft Edge का 100% है, उसमें से 30% CPU uses रिडूस कर लेगा, यह Microsoft का कहना है, तो sleeping tab के बारे में तो दोस्तो आपने जान लिया, अब पीडिएप रीडर, काफी इनहांस किया, Microsoft ने से, चलिए देखते हैं, दोस्तो अगर आप Microsoft Edge में पीडिएप उपन कर ले तो, Microsoft Edge आपको बहुत सरी ओप्शन देता है, जैसे कि यह आपे आपको दिखाए देरे, सबसे पहले, बहतरी में फीचर में आपको बताना चाहूंग और प्ले दुबारा करना है, तो प्ले कर सकते हैं, और इतना ही नहीं, इस पीडिएप में आपको कुछ मार्क करना है, या कुछ हाइलाइट करना है, तो आप यहां पे ड्रॉ और हाइलाइट ओप्शन को यूज कर सकते हैं, जो भी पॉइंट को मुझे मार्क करना है, मैं इसे erase भी कर सकते हैं और दुबारा इसे save करना चाहते हैं तो PDF को यहाँ पर दुबारा save button से आप यहाँ पर save कर सकते हैं यहाँ से प्रिंट भी कर सकते हैं उसके अलावा यहाँ पर आपको दिखाए दे रहा है PDF को आपको पढ़ने के लिए फूल साइज करना है तो यहाप फूल साइज कर सकते है आप रोटीट भी कर सकते है आप इसका जूमिंग लेवल कम ज़्यादा भी कर सकते है Microsoft Edge में PDF के साथ आप अच्छे से नैविगेट भी यहाँ पर कर सकते है अब PDF Reader के बादबारी है 7 नमबर टीप्स की और वो है वर्टीकल टैप्स स्क्रीन पे देखते हैं तो इस टीप्स में आपको बताने अलाओ कि अगर आपके पास यहाँ पर बहुत सारे होरिजन्टल टैप ओपन है और आप इन टैप के नाम नहीं पढ़ पारे कोन से टैप में क्या है आपने बहुत सारे टैप ओपन किये तो Microsoft Edge ने आपको यहाँ पर एक ओप्शन दिया है यहाँ पर आप क्लिक कीजिए टैप एक्शन मेनु पर और टर्न ओन वर्टीकल टैप्स इस पर क्लिक कीजिए और अगर आप यह ओप्शन से यहाँ पर नहीं चाहते हैं तो टैप ओप्शन पर क्लिक कीजिए दुबारा यहाँ पर टैप ओप्शन एक्शन पर क्लिक करने के बाद टर्न ओप वर्टीकल टैप सा आता है और यह ओप्शन अगर आपके यहाँ पर एक्शन पर अपर आपको यहाँ पर नहीं दिखाए देगा तो यह आपको यहाँ से शो करके रखना पड़ेगा दोस्तों वर्टीकल टैप के बाद टैप को एक साथ एकटा अगर आपको करना है तो ग्रूप की ज़रुत बढ़ती है और ग्रूप टैप यह ओप्शन कैसे अक्टिवेट करते है चले देखते स्क्रीन पर इस टीप्स में आपको बदाओ कि अगर आपने आपको यहां पर टैप ग्रूप दिखाए देंगे और इसे आपको डिपॉल्ड की जगए इनेबल कर देता हूं तो यह इनेबल हो जाता है यह दिखाए दे रहा है आपको और यह बता रहा है कि आपको यहां पर क्लिक करता हूं और यहां पर नया ग्रूप आड करने के लिए आएगा मैं आड करना चाहता हूं यूटूब चैनल राइट यूटूब चैनल और इसे मैं कलर कर देता हूं करना है तो आप कलर कर सकते हैं तो उसके बाद आप यहां पर देख सकते कि यह सतिष वाइटी चैनल करके एक ग्रूप आ चुका है इस पर क्लिक करते यह चारों यूटूब चैनल यहां पर रियूपन हो रहे जिसकी लिंक मने डिस्क्रिप्शन में आपके लिए आप इनको चेक कर सकते हैं, वैसे 6 YouTube चैनल मेरी सारी की सारी चैनल की लिंक मने आपके लिए डिस्क्रिप्शन में दे दी है, चेक कर लेना जरूर, और इस ग्रूप को आप अन ग्रूप करना चाहते हैं, तो रैट लिक करके यहाँ पर अन ग्रूप ओप्शन दिखाए दे रहा है, आप अन ग्रूप करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको एक उप्शन दिखाए देता है, जो भी वेबसाइट पर आपको आपको बुक कतरा इकाउन मिलेगा, जिस पर आप क्लिक करोगे, तो यह रीड मोड में चला जाएगा, यहाँ पर जादा तर कंटेंट यहाँ पर हैलाइ और अभी आपको कंटेंट यहाँ पर प्रॉपर ली दिखाए दे रहे हैं, इन्हें आप रीड आलाओड बटन पर क्लिक करके रीड भी करा सकते हैं, और रीड आलाओड बटन पर जब आप क्लिक करते हो तो यह रीड तो होगा, साथ में वाइस ओप्शन मिलते हैं, कि यहाँ पर कुछ पढ़ने के लिए कंटेंट है, अगर आप ऐसी वेबसाइट विजिट करते हो जहाँ पर पढ़ने के लिए कंटेंट नहीं है, तो यह वाला ओप्शन नहीं दिखाए दे रहे हैं, लेकिन अगर मैं यूट्यूब पर आता हो तो आप्शन यहाँ नहीं दि इस पर आता है, तो आप उसे दुबार ओपन कर सकते हैं, आप मैको सब्सक्राइज उपन करो, और चंट्रोल शीप टी बटन प्रेस कोरो, जितने भी टैब पहले उपन थे, वो सारे के सारे यहाँ पे री उपन हो जाएंगे, चंट्रोल शीप टी बटन से, है ना इंट्रे इसने भी ओप्शन समने सी के वन तू लेकर 10 टीप में इसमें से बहुत सारे ओप्शन आप इनेबल करके रख सकते हमेशा के लिए उसे कैसे ने बल करना है सेटिंग के अंदर से मैको सब्सक्राइज में चलिए इस टीप्स में तो इस सेटिंग के लिए दोस्तों यहाँ प इस बार देख करते हैं नीचे देख सेटों आपको जाता है तो यहाँ पे एक्षर्टर्ट शय आपको आपको सब्सक्राइब कर सकते हैं तो इससे आपको शो कर टाँच्छन जाहिए तो आप को शो करता हो तो ऊपर आप देख पाएंगे कि यहाँ दॉबल हो ओर है स्याप अरो इसे आपरो लाव से इने पाव सकते हैं, और यहाँ अपको छिए इसे लिचरी बिटनमें, और अनुट्सी और है, अपको पे। अप QC वरे सी सिज्दखर र法 । यहां और हम पर क्विठ्षोर केर सकते हैं, जिस helemaal था हैं। शो वेब कैप्चर है शो शेयर बटन है और शो फीड़िबैक बटन है तो धेर सारे बटन यहां पर आप सेटिंग के जरी इनाबल कर सकते हैं यह थे सब्सक्राइब कर लेवन इंट्रेश्टिंग फीचर डेफिनेटल आपको पसंद आया होंगे कमेंट में मुझे बताना पसंद आया कि नहीं है और साथी मेरे जितने भी चैनल है रियल टुट्रियल या प्रिटैली टुट्रियल उन सभी की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आप चेक जरूर कर लेना और साथी मेरी वेबसाइट और आप को जरूर चेक किजिए गा मैं मिलों को कुछ और इंट्रेश्टिंग वडियों के अंदर तब तक के लिए अपना खयाल रखिएगा बाई बाई